राश्टर स्तर पर रेस्लिंग में नाम कमा चुके जौनी चौधरी अब हमिर पर में भी युबाओं को दाओं पीच सिखाएंगे हमिर पर खेल एबम युबा सेवाएं विभाग के सहीयोग से युबाओं को रेस्लिंग के गोर सिखाने के लिए काम किया जाएगा इसके लिए खेल एबम युबा सेवाएं विभाग ने रेस्लिंग खेलाडी जौनी चौधरी के साथ बैटा करके खाका तयार किया है और आगामी दिनों में हमिर पर में युबा खेलाडीों को रेस्लिंग में बहतर परजर्शन करने के लिए तयार किया जाएगा रेस्लिंग खिलाडी जौनी चौधरी ने बताया कि खेल कतिविदियों को बढ़ाने के लिए जिला खेल अधिकारी के दोरा बढ़िया प्रयास किया जा रहा है और विभाग के प्रयासों से युबाओं को रेस्लिंग में प्रशिक्षन दे कर तयार किया जाएगा जिससे नमस्कार मैं जौनी चौधरी और मैं सुन दंदग कर रहने वाला हूँ और मैं बच्पन से ही रेस्लिंग में नाम कमाना चाहता था और मेरे पिता जी खुद एक रेस्लर थे उन्होंने मुझे इस लाइन में डाला और मैं स्कूल नेशनल का गोल्ड मेडलिस्ट हूँ और नेशनल में चार मेरे मैडल हैं एक सिल्डर है और तीन ब्राउंज है और मैं अभी भी स्पोर्ट्स कर रहा हूँ और हमारा जो है हमीपुर में एक सेंटर चल रहा है रेस्लिंग अकैडमी बहां पर मैं कोचिंग कर रहा हूँ फिलाला भी और आने माले दिनों में हम अगले नेशनल की और इंटनेशनल लेबल की तियारी कर रहे हैं जी आमारे रवी संकर जी यहां डियसो ओफिसर हैं डिस्टिक हमीपुर के तो इन्होंने मुझे बुलाया और आज हम यहां पर आएं बहुत खुशी हुई हमें कि एक अच्छी नेक इनसान और जो स्पोर्स के लिए पूरी डेडिकेटिड हैं और उन्होंने कहा है कि वो हर मुझे मदद करेंगे जो दिस्टिक हमीपुर को स्पोर्स में आगे लाएं जो मेरा छोटा भाई है और आशी चौधरी और बॉक्सिंग में टोक्यो इलॉंपिक के लिए स्लेक्ट हुआ है वो भी फिलहाल अपना इंडिया कैम में है और वो आने वाले इलॉंपिक के लिए त्यारी कर रहा है मैं इंटरनेशनल लेबल पर ब्राउन्वेर लिष्ट हूँ और मैं हर वो टरनॉर्मेंट इंडिया में जीता हूँ जहां पर हमारे रैसलिंग के टरनॉर्मेंट होते हैं तो मुझे मैं चाहता हूँ कि हम एक हमीपूर में भी ऐसा महौल बनाएं कि मेरे से भी उपर बढ़के कुछ बच्चे हूँ इसलिए हम आज अपने डियासो ऑफिस में आये थे और रभी संकर जी से मिलें हमें बहुत खुश हूए कि हैं एसा इनसान है जिसने की हमें सपोर्ट से जुड़रैने के लिए कहा और कहा कि हमें आगे चल के बहुत अच्छा काम करेंगे हिमाचेल प्रदेश के लिए जीला खिल अधिकारी रवी शंकर ने बताया कि जोनी चौधरी के साथ युबाओं को wrestling सिखाने के लिए काम किया जाएगा और इसके लिए रूप रेखा तयार कर ली गई है उन्होंने कहा कि ये हमेपर के साथ प्रदेश के यूवाओं के लिए भी एक सुनेहरा मोका होगा कि बेर wrestling की बारिकियों को खियाती प्राप्त पहलवान से सीख सकेंगे उन्हें बताया कि जोनी चौधरी के अलंपिक में भाग लेने जा रहे छोटे भाई से भी वीडियो कॉलिंग करके बदाई दी है आज हमारे कारेले में अंतरास्ट्रे के लाड़ी जोनी चौधरी आये थे तो उनका कारेले में आये और उनका हमने जो शेडूल देखा वो एकसाइज इंस्पेक्टर होते हुए भी जीला हमीरपुर में जो कुष्टी की जो प्रेणा स्तोत है वो वहाँ पर प्रति दिन वहाँ पर जो अपनी वो शेशन कॉलेज के जो केमपर से वहाँ पर चला रहे हैं उनी की कारेलों में होते हुए उनके जो छोटे भाई हैं जिनका चैन ओलॉम्पिक गेम्स में जो की टोक्यों में होने चाह रही हैं वीडियो कॉलिंग के द्वारा उनसे बात हुई और उनने विभाग की तरफ से शुब कामना दीगे की आने वाले ओलॉम्पिक में वो उपदक लेके बापिस आये हमने उनको आश्वाशन दिया है कि हमारा विभाग उनको जितनी वी जो सेवाई हैं हमारे तरफ से दी जा सकती हैं हमों उनको देने के लिए प्रयारे सत्त रहेंगे आपको बता दें कि जोनी चोधरी ने स्कूल लेवल से लेकर युनिवस्टी लेवल तक नेशनल गोल्ड मेडल हासल कर प्रदीश का नाम रोशन किया है और नेशनल स्थर पर चार मेडल हासल किये हैं जिसमें एक सिलबर और तीन ब्राउन मेडल शामिल है इसके अलाबा सीनियर रेस्लिंग नेशनल प्रत्योगिता में भी गोल्ड मेडल हासल करने का खिताब जोनी चोधरी के नाम रहा है अब जोनी चोधरी के दोरा हमेर पर खेल विवाग के साथ जुड़कर युबाओं को रेस्लिंग और खेलों के प्रती रुची बढ़ाने का काम किया जाएगा जिससे युबाओं को भी एक बढ़िया मोका मिलेगा